लोकतंत्र की हत्या करने वालों को माफी क्यों?
दलबदलुओं के खिलाफ News World India की मुहिम। सवाल यही कि क्या लोकतंत्र की हत्या करने वालों को कांग्रेस माफ कर देगी? यह सवाल News World India ने हरीश रावत से भी पूछा था। हरीश रावत, जिन्होंने खुद सांप और नेवले का जिक्र किया था Harak Singh Rawat को लेकर, तब उन्होंने क्या कुछ कहा था, पहले वो सुनिए। तो जिनको आपके समर्थकों ने कहा वो गद्दार हैं, धोखेबाज हैं, आप उनको साथ ले लेंगे?
देखो, वो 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 सब है। यदि वो अपनी गलती स्वीकार करते हैं, कहते हैं हमसे गलती हुई, तो लोकतंत्र के अपराधी हैं, वो मेरे अपराधी थोड़ी है, वो लोकतंत्र के अपराधी हैं।
हम्म।
यदि वो कहते हैं हमसे गलती हुई तो ओके फाइन, आओ
वापिस आ जाओ, आप welcome कर रहे हैं।
आओ। हम ये रथ को लिए हुए लोग हमको दिखा रहे हैं कि हरीश रावत रोक रहा है, उसको हम पीछे रख देंगे।
हम्म। पीछे रख देंगे आप।
लेकिन लोकतंत्र के लिए लोकतंत्र से जरूर माफी मांगनी पड़ेगी, Uttarakhand से जरूर माफी मांगनी,
नहीं, लोकतंत्र से या हरीश रावत जी से?
Uttarakhand से और लोकतंत्र से।
Uttarakhand से और लोकतंत्र से। अब आपने कहा था कि सांप और नेवले का जिक्र किया था, तो फिर इकट्ठे हो जाएंगे?
हम्म?
सांप और नेवले का भी जिक्र किया था ना आपने?
राजनीति के अंदर कोई सांप और नेवला नहीं, हम भाजपा को भी ऐसा नहीं मानते।
हम्म।
इसलिए सिद्धांत समय के साथ नहीं बदलते, सिद्धांत तो शाश्वत होते हैं और उनमें यदि कोई बदलाव करना है तो उसके लिए वाजिब कारण होने चाहिए, वाजिब समझ होनी चाहिए। और आप एक दिन एक चुनाव के वक्त में एक समझ, दूसरे चुनाव के समझ में दूसरा सिद्धांत, ये नहीं कर सकते।
उत्तराखंडियत की रक्षा कौन करेगा?
सवाल News World India का तो यह भी कि उत्तराखंडियत की रक्षा कौन करेगा। अगर उत्तराखंडियत की रक्षा का जिक्र है तो सवाल यही हरीश रावत से भी है। सवाल News World India का ये कि आखिरकार एक तरफ सांप और नेवले का आप जिक्र करते हैं और दूसरी तरफ आप उन्हें ही welcome क्या करने जा रहे हैं। सुनिए जरा हरीश रावत ने News World India के इस सवाल का जवाब क्या दिया था।
राजनीति में स्थिर चित्त होना बहुत आवश्यक है। मैं एक बात कहना चाहता हूँ, समय मेरा साथ थोड़ी दे रहा था, समय उनका साथ दे रहा था, मगर उन्होंने समय की प्रतीक्षा नहीं की।
हम्म।
जो अंगूर खट्टे वाली भाव है, यदि Harak Singh Rawat Congress में रहे होते और आज वो लाइन में यहाँ भी आएंगे तो बहुत पीछे खड़े होंगे और वहाँ भी है तो बहुत पीछे खड़े।
हम्म।
हरीश रावत की कथनी और करनी की परीक्षा।
तो क्या हरीश रावत की कथनी और करनी की परीक्षा अब यहाँ शुरू नहीं होती? हरीश रावत जो कहते हैं कि आएँगे तो हरक सिंह रावत को पीछे खड़ा होना पड़ेगा, लेकिन उनके अपने क्या कुछ कहते हैं वो हम आगे आपको सुनाएँगे। लेकिन पहले हरीश रावत का एक बयान और सुनिए जो News World India ने उनसे पूछा था।
महत्वाकांक्षाएं आदमी को पुश करती हैं, अच्छी बात है, मगर महत्वाकांक्षा के लिए जिस प्लेटफॉर्म पर खड़े हो उसी को तोड़ा नहीं जाता है, उसको मजबूत किया जाता है ताकि उसके सहारे आप ऊपर उठ सको।
जन भावनाओं से खिलवाड़ कब तक?
दरअसल ऐसे नेता जो दल बदलू होते हैं वो सिर्फ मंत्रालय को अपनी जूते की नोक पर नहीं रखते, जो बात हरक सिंह रावत कहते थे। दरअसल ऐसे नेता मंत्रालय को नहीं बल्कि जनता और जनता की भावनाओं को भी जूते की नोक पर रखते हैं। अब सवाल कथनी और करनी की परीक्षा का था जो हरीश रावत से News World India ने पूछा, लेकिन अब सुनिए जब यही सवाल राज्यसभा सांसद और हरीश रावत के सबसे करीबी प्रदीप टम्टा से News World India ने पूछा तो खुले तौर पर उन्होंने संकेत दे दिया कि ऐसे दल बदलू अगर कांग्रेस माफ कर देती है तो इतिहास कांग्रेस को माफ नहीं करेगा। सुनिए ये भी जरा।
मैं हरीश राव जी से कहूंगा कि मौका मिला है इस समय उनको Uttarakhand की राजनीति में सुचिता स्थापित करने का। और लोग धर्म कर्म की बहुत बात कहते हैं, हमारे वहां भी उदाहरण है। एक बात अंगद की पांव की तरह आप उड़ जाएं, आप खड़े हो जाइए तो Uttarakhand की राजनीति में बहुत बड़े परिवर्तन के आप क्या कहते हैं कारक बन जाएंगे कि आप रोकिए, अगर ये एंट्री होगी तो इसका दुष्परिणाम कांग्रेस को पड़ेगा, नुकसान होगा। मेरा सामने तो सवाल सीधा सीधा है कि ये 2016 का जो अपराध है इस देश के लोकतंत्र के प्रति है।
एक व्यक्ति क्या Uttarakhand की भावनाओं से भी बड़ा?
दरअसल ऐसे दल बदलू नेताओं को यह मालूम होता है कि चुनाव कैसे जीता जाता है, धन बल और शराब बल पे। ऐसे दल बदलू नेता जानते हैं कि कैसे वोट को खरीदा जाता है। तभी तो खुलकर प्रदीप टम्टा से जब News World India ने यह सवाल किया तो प्रदीप टम्टा ने कह दिया कि क्यों एक व्यक्ति आज दल से बड़ा हो चुका है और हरीश रावत ने अगर उदाहरण पेश नहीं किया तो इतिहास उन्हें भी माफ नहीं करेगा। सुनिए प्रदीप टम्टा ने और क्या कुछ कहा।
आखिर क्या कारण है, क्या एक व्यक्ति आज इतना बड़ा हो चुका है कि कांग्रेस जैसी सौ साल से ऊपर लोकतांत्रिक पार्टी को, प्रगतिशील पार्टी को, जो जनता की आवाज है, स्वतंत्रता संग्राम की आवाज है, जो दलितों की, अल्पसंख्यकों की, सबकी आवाज है, वो एक व्यक्ति उसको आ, के आने आने से आ, के बिना काम नहीं चलेगा। हरीश रावत जी का सवाल नहीं है, वो इस राज्य के लाखों लोगों का सवाल है कि हमारी चुनी हुई सरकार को सडेंग के द्वारा क्यों गिराया था। करोड़ों रुपए का लेन देन हुआ था, सब लोग जानते हैं। संविधान की हत्या हुई थी। क्या इस इसको इस माफ को हरीश रावत जी माफ कर दें, कांग्रेस माफ कर दे, लेकिन Uttarakhand की जनता माफ नहीं करेगी। और प्रदीप टम्टा Uttarakhand की जनता के साथ खड़ा है।
कब तक खरीदे जाएंगे वोट?
कभी दुष्कर्म के आरोप लगे तो कभी सरकार को गिराने के आरोप। ना जाने ऐसे कितने आरोपों में ऐसे दलबदलू नेता घिरते हुए दिखाई दिए। साल 2002 से चुनाव जीतने का दम तो भरा गया और सबसे कम उम्र में मंत्री बनने की दुहाई भी दी गई, लेकिन हकीकत यह है कि ऐसे नेताओं ने राज्य का सिर्फ और सिर्फ दोहन किया। ऐसे में सवाल प्रदीप टम्टा से जब News World India ने पूछा तो उन्होंने क्या कुछ कहा वो भी सुनिए। और सवाल सीधा था कि प्रदेश की आवाम अगर आपसे पूछेगी कि आपने दल बदलुओं का साथ क्यों दिया, तो प्रदीप टम्टा ने क्या कुछ कहा, सुनिए और ध्यान से सुनिएगा।
जब प्रदेश की जनता पूछेगी हमसे, प्रदीप टम्टा से पूछेगी, प्रदीप टम्टा क्या उत्तर देगा, मुझे सारे लीडर मुझे बता दें। ऐसे लोगों को आप कांग्रेस भूल के भी क्या कहते हैं आ, आ, वो न दे। हरक सिंह जैसे जिन्होंने लोकतंत्र के प्रति अपराध किया है, वो अक्षम अपराध है और अक्षम अपराध करने वाले का को मैं अपनी पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व राहुल जी से, सोनिया जी से करबद्ध निवेदन करता हूं, किसी भी सूरत में आप उनको एंट्री न दीजिए। अपने कांग्रेस के हजारों लाखों कार्यकर्ताओं के जोश पर विश्वास कीजिए।
Uttarakhand की जनता सिखाएगी दल बदलुओं को सबक।
वो कहावत तो सुनी होगी आपने, बोए पेड़ बबूल का तो आम कहां से होए। जब आपने बबूल का पेड़ बोया तो आम कहां से होएगा। प्रदीप टम्टा के ये बयान संकेत दे रहे थे कि ये दल बदलू हैं, उन्होंने राज्य का नुकसान किया। तभी तो बता रहे थे कि वो कहते हैं आज भी कि उनकी रगों में बीजेपी का खून है। सवाल अपने आप में बड़े थे, तभी तो प्रदीप टम्टा खुलकर कह रहे थे कि ईश्वर ने आपको एक मौका दिया है। सुनिए प्रदीप टम्टा का यह बयान भी, और फिर हमने कहा ना कि आज परीक्षा कथनी और करनी की है, हरीश रावत के सामने भी और कांग्रेस के सामने भी, क्योंकि 2016 के गुनहगार अगर वाकई में यही दल बदलू थे तो इन्होंने राज्य का क्या नुकसान नहीं पहुंचाया था। सुनिए जरा प्रदीप टम्टा ने क्या कुछ कहा, यह बयान भी सुनिए।
क्या इन्होंने कभी कहा कि मैं इस सरकार को क्या कहते हैं, इसने लोगों की धन भावनाओं को का, के साथ खिलवाड़ किया है? क्या इस, इन्होंने कहा कि दो सालों में, इस चार सालों में शिक्षा व्यवस्था चरमरा गई है, स्वास्थ्य व्यवस्था चरमरा गई, इसलिए ये सरकार जिम्मेदार है, मैं इस्तीफा दे के आता हूं। कल तक दिल्ली आने तक जो कह रहा है कि मेरे रगू में भाजपा का खून है, जो कह रहा है कि मैंने वादा किया था कि मैं, मैं अमित शाह जी मैं आपको धोखा नहीं दूंगा, अमित शाह जी ने मुझे छोड़ दिया। आप अमित शाह को अभी भी कहते हैं कि साहब अगर उन्होंने अगर मुझे बुलाया होता तो मैं ना जाता, मैं ना छोड़ता। मेरे रगों में भाजपा का खून है, तो प्रदीप टम्टा की रगों में तो कांग्रेस का खून है कि कांग्रेस के अंदर इस समय जगह नहीं है, क्योंकि कांग्रेस के लिए इस राज्य की अवसरवादिता राजनीति को खत्म करने का ईश्वर ने एक मौका दिया है। हमारे ऊपर आरोप न लग जाए कि एक तरफ वो खत्म हो रही थी राजनीति में अवसरवादिता, हमने उसको फिर से नया जीवन दे दिया है।
दल बदलुओं के खिलाफ News World India की मुहिम।
तो क्या वाकई में ऐसे दल बदलुओं को इस बार Uttarakhand की जनता सबक सिखाएगी? News World India की मुहिम लगातार ऐसे दल बदलुओं के खिलाफ जारी रहेगी। सहयोग आपका चाहिए, क्योंकि ताकत आपकी है, मोहब्बत आपकी है, प्यार आपका है। News World India लगातार आपसे जुड़े हुए मुद्दे इसी तरह ग्राउंड जीरो से उठाता रहेगा और पूछेगा उन नेताओं से जवाब और हिसाब भी, किताब भी, जिन्होंने खाई संविधान की शपथ, लेकिन जब सत्ता की मलाई की बात आई तो भूल गए संविधान को भी और आपको भी। आपको ये हमारा खास कार्यक्रम कैसे लगा जरूर बताइएगा, क्योंकि आपकी कलम की ताकत हमारी ताकत बनेगी, क्योंकि हमारी कलम गुलाम नहीं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand.